कि नमस्कार स्लावलेकूम स्स्रीयकाल कैसे हैं आप लोग तो हाली में मैंने एक पोल करवाया फेस्बुक पे इंस्टाग्राम पे भी शायद आपने देखा हो कि कितने लोगों को कितने डेंटल ट्रीटमेंट जो करते हैं उनको कितने लोगों को ऐसा लगता है कि उन तक उनके डिजर्विंग नहीं पहुच पाते हैं लोग बाहर से बातचीत करके चले जाते हैं जो मुझे लगी रहा था होगा अबव 95 परसंट लोगों ने बोला कि उनके साथ यह बहुत हुए वो आपको बता सको हूँ था कि आप उनको ऐसे ले सके और पॉजिटिवली इस कलती को करने से रुख सके तो पांच लेसंस सिंपल लेसंस अगर वो आप स्टार्ट आफ प्रेक्टिस और अभी भी प्रेक्टिस में अपने अप्लाय करते हैं तो इस इंपोर्टन चार इरिया में क्लियरली एक बोर्ड रखिए जिस पर क्लियरली विजिबल हो कि दीज आर मैं कंसिल्टिशन चार्ज इस और अगर आपको लगता है फिर भी लोग नहीं समझ रहें तो अपनी रीजिनल लेंग्विज में इंजाबी है उर्दू है इंदी है जो भी बोले जाती ह आपके स्टेट में उसको लिखिए और उसके अंदर क्लियर लिखिए कि दीज आर्ट इस और यह अलग हैं ट्रीट्मेंट चार्ज से राइट पस्तिंग तो कीप इट विजिबल सेकंड तिंग अपने असिस्टेंट को या रिसेप्शनिस को क्योंकि हमारा क्लिनिक इस बाहर ही वह कंसलेशन चार्जिज ले लें फस्तिंग सेकंड दिंग उनको पता रहे कि किस लहजे में बात करनी है कई बार असिस्टेंट बहुत सब्सक्राइब हो जाते हैं कि हां जाईए आपको ट्रेंड करना अपने सिस्टेंट को क्योंकि सर बताईए और वो कहते हैं कि मुझे सिर्फ बात करनी है सरा बात कर लीजे बात करने में कोई प्रॉलम नहीं है आप एक मिनट बात कर सकते हैं बहुत जादा information मंगता है तो आप उन्हें से request कर सकते एंगे sir for all of that i have to check you and for that we have to take consultation charges please deposit outside and come inside उसके दोरान अगर x-ray charges होते हैं तो हम आपसे लेंगे इस शुद बेरी क्लिर तो इस तरीके से ट्रें अपने असिस्टेंस को नहीं करते हैं उसको कीजिए थर्ड दू नौट अना रिपीट इस वरी बॉर्ट डू नौट स्टार्ट यौर प्रैक्टिस फिद फ्री कंसल्टेशन इस वुट इस वुट इस वुट इस वुट इस को हम प्रॉफेशनल्स है हमें फेमली डाक्टर्स कियों आगा जाता है आपने सुला है कि फैमली इंजीनीर फैमली आर्करिक्ट्ट नहीं फैमली डॉक्टर्स होते हैं आपके बस चाहरा आएंगी आपने एक फैमली मेंबर को यह बोल दिया कि ओके तर आपकी चार्जिस न नहीं देना चाहते, बहुत मुश्किल होती है मुझे, so do not start your practice with reconsolidation and or lesser charges, that is not going to help you, that is going to destroy you in the end. fourth mistake, fourth mistake ये, कि write down ना, लिखना, अलग से लिखना नहीं, आपने prescription बना दिया, आपने prescription को पजटा, उसके बाद आपको लिखना है कि consultation charges are this, and extra charges are this, and this is your total, you have to write it down, why? क्योंकि क्या बाद patient, उसी समें treatment charges, पूछना चाहता है, कराना चाहता है उसी time treatment, आप अलग से नहीं लिखेंगे, तो उसको लगेगा कि वो उसी अंदर है, आपको लिखके रखना है कि these are the treatment charges, these are the consultation charges, why? क्योंकि क्या बाद patient, second thoughts माख मिलाता है, और उस time अगर आपने लिखा नहीं, तो patient चला गया, तो वो हो सकता है वापिस ना आए, ऐसा होता है, हम सब के साथ होता है, so write it down at that point itself, और उस time पे patient कही बार, पाचवी mistake इसी चीज से में related है, कही बार patient ये भी कहता है, सरे सरे treatment तो कराई रहे, तो merge कर लेंगे, एक साथ दे देंगे, बाद में, do not merge your consultation charges with treatment charges, please politely बोले कि सर, consultation charges अब भी दे दीजे, treatment charges तो हमझे treatment शुरू करेंगे, तब ही लेंगे आप से, so do not worry about it, क्यों, क्योंकि, मैं ये नहीं कर रहा कि, हर patient receive करता है आपको, but कई बार patients, second thought उपने दिमाग में लाते हैं, वो आपको बोल के जाते हैं, कि हम आएंगे, और consultation charges और extra charges आपके चले गए ये साथ में, और patient वापिस नहीं आएगा, आपका कोल नहीं उठाएगा, and all of that, you know, we all have handled this, so, please make sure कि ये 5 lessons आप मुझस से ले, जो 5 मिट के अंदर बने आपको बता दिया है, तो 5 मिट के अंदर सब कुछ clear है, I hope you will learn from this, anything else you want to ask, anything else you want, you have any doubt related to dentistry, specifically dental practice, or life, we can always talk, you know my number, 98733-5158, I hope you know my name, humbly speaking, Dr. Sagar Chaudhary, thank you so much guys, love you all.